हलो बच्चों, आज हम अध्याय क्लोब अक्षांस एवं दिसांतर के भाग दोपे चर्चा करेंगे तो इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिसांतर क्या है, दिसांतर और समय और मानक समय पे तो चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरुवात करते हैं देशांतर क्या है से बच्चों किसी स्थान के निर्धारन के लिए अक्षांस रेखाएं अर्थार latitude के साथ साथ देशांतर रेखाओं का ग्यान अर्थार longitude का ग्यान भी आवश्यक होता है बच्चों ये जो देशांतर रेखाएं हैं वो उत्री तथा दक्षनी ध्रुब को मिलाने वाली कालपनी ग्रेखा होती हैं और बच्चों इनकी दूरी ध्रुबों के और जाने पे घटती है तथा ध्रुबों पे जीरो होती है बच्चों यहां अर्था ध्रुबों पे सबी देशांतर रेखाएं जो हैं वो आपस में मिलती हैं बच्चों पुराने समय में स्थान और समय का निर्धारन बहुत कठीन हुआ करता था और इस कठनाईयों को देखते वे बिविन देशों के विद्वानों ने ये निश्चय किया कि बिटेन के जो ग्रिन विच स्थान है जहां बिटिस राज की विच सला स्थित है वहां से प्रमुख यम उत्तर माना जाना चाहिए तो बिच्चों इसका मान जो है वो जीरो डिगरी दिशानतर है अर्थार क्रीन वीच से गुजरने वाली दिशानतर रेखा को प्रमुख यम योतर कहते हैं और इसका मान जो होता है जीरो डिगरी दिशानतर है प्रमुख यम योतर अर्थात प्राइम मेरीडियन बच्चों जहां से हम 180 डिगरी पुर्फ या 180 डिगरी पक्षिम में गन्णा करते हैं और 180 डिगरी पुर्फ तथा 180 डिगरी पक्षिम में याम योतर एक ही रेखा पे स्तित होती है चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अपनी चर्चा देशांतर क्या है उस पे चारी रखते हैं बच्चो प्रमुक यम्योत्तर जो हैं 0 डिग्री एवं 180 डिग्री दोनों मिलकर पृत्वी को दो समान भागों में पाटते हैं पहला पूर्वी गोलार्द और दूसरा पश्यमी गोलार्द और यही कारण है कि किसी स्थान के देशांतर के आगे आपने पूर्व में ई और पश्यम में डबलू लिखा देखा होगा बच्चों यहाँ पे आपका ये जान लेना जरूरी है कि 180 डिग्री पूर्व एवं पश्यम देशांतर रेखा एक ही रेखा है बच्चों देशांतर रेखाएं अर्थवरित होती हैं विश्वत रेखा पे इनकी बीच की दूरी बराबर होती है लेकिन ध्रूरों की और बढ़ने पे इनकी दूरी घरते जाती है जैसा कि आप इस चित्र में देख सकते हैं बच्चों यहाँ पे आपको ये भी चालने न ज़रूरी है कि दो देशांतर रेखाओं के बीच के भाग को गोर कहते हैं और जीरो डिगरी अक्षांस पे दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी 111.32 किलोमीटर होती है जो धुरूरों पे घटकर सुनने हो जाती है अपनी चर्चा देशांतर क्या है उस पे जारी रखते हैं बच्चों ये जो देशांतर रेखाओं होती हैं उनको भी अन्षों में मापा जाता है और प्रतेक अन्ष को मिनट में और मिनट को सेकेंड में विभाजित किया जाता है एक डिगरी एक्वल टू सिक्स्टी मिनट और एक मिनट इस उक्वल टू सिक्स्टी सेकेंड होता है बच्चों ग्लोब पे अक्षांस रेखा और देशांतर रेखा के जाल को ग्रिट कहा जाता है जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं बच्चों, अगर किसी स्थान के अक्षांस एवं दिशांतर का सही जानकारी हो, तो ग्लोब पर उस स्थान का पता लगाना आसान हो जाता है। जैसे कि जारखंड का राची सहर जो है 30 डिग्री, 34 उतरी अक्षांस एवं 50 डिग्री 30 पूर्वी दिशानतर पे स्थित है। तो इस जानकारी के माध्यम से हम आसानी से ग्लोब पर राची को लोकेट कर सकते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम चर्चा करेंगे देशानतर और समय पे। तो चलिए चर्चा की शुरुवात करते हैं समय के अंतर की गर्ना करने की विधी से। बच्चों समय को मापने का सब्चे अच्छा साधन है प्रित्वी एवं ग्रहों की गती। सुर्योदय से सुर्यास्त प्रती दिन की घटना है अतर सोभावी ग्रूप से पूरे विश्व में समय निर्धारित करने का ये सबसे अच्छा साधन है। बच्चों स्थानी समय का अंदाज सुर्य के द्वारा बनाई गई परच्छाईयों से भी लगाया जाता है जो दोपहर में सबसे छोटी एवं सुर्योदय तथा सुर्यास्त के समय सबसे लंबी होती है। जैसा की हम जानते हैं प्रित्वी पर्श्यम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है और इसी कारण से सुर्यदय हमेशा पूर्व दिशा की ओर से होती है। बच्चों किसी भी देशांतर पे जब सुर्य अपनी सर्वोच स्थिती में होगा तो उस देशांतर पे स्थित सभी स्थानों पे जो है वो दोपहर होगी। ग्रीन वीच से गुजरने वाली प्रधान या मियोतर के स्थित देशों में समय सदेव आगे और पश्यम स्थित देशों में सदेव पीछे रहता है। बच्चों जैसा कि हम जामते हैं प्रित्वी 24 घंटे में 360 डिग्री खुम जाती है। अर्थात एक घंटे में 15 डिग्री और 4 मिनट में एक डिग्री घुमती है। बच्चों इसी प्रकार यदि ग्रीन वीच में दोपहर के 12 बजते हैं तो 15 डिग्री पूर्वी देशांतर पे दोपहर का एक एवं 15 डिग्री पश्मी देशांतर पे सुबह का 11 बजा होगा। और यदि ग्रीन वीच में दोपहर के 12 बजे होंगे तो उस समय 180 डिग्री पे रात के 12 बजेंगे। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते वे अब हम चर्चा करेंगे मानक समय पर। बच्चों अलग अलग दिशांतरों पेस्ति स्थानों के स्थानी समय में अंतर होता है। या कहें तो एक से अधिक यम योत्रों से गुजरने वाले देशों के लिए मानक समय निर्धारत करना आवश्यक हो जाता है। उधारन के लिए भारत में गुजरात के द्वारी का तथा अस्सम में डिबलू गड़ में एक घंटा 45 मिनट का अंतर है। इसलिए ये अवश्यक है कि देश के मद्य भाग से गुजरने वाली किसी देशांतर के स्थानिय समय को देश का मानक समय माना जाए। तो बच्चो इसलिए भारत में साड़े 82 दिग्री 30 मिनट पूर्वी को मानक देशांतर रेखा माना चाता है। बच्चो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं और अपनी चर्चा मानक समय पे जारी रखते हैं। बच्चो भारती मानक समय को IST इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के नाम से जाना जाता है। कुछ देशों के देशांतरिय विस्तार इतना अधिक होता है कि वहां एक से अधिक मानक समय अपनाए जाते हैं। जैसे कि रूस को 11 मानक समय छित्रों में पाटा गया है। क्या आपको पता है भारत और इंग्लेंड के बीच समय का कितना अंतर है। बच्चो भारत ग्रीन वीच के पूर्व में 82 डिग्री 30 पूर्वी देशांतर पे स्तित है। तथा यहां का समय जो है ग्रीन वीच से 5 घंटा 30 मिनट आगे है। इसलिए जब लंदन में सुबह के 10 बज रहे होंगे तो भारत में 2 पहर के सारे 3 बजते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और चर्चा करते हैं किस वीडियो में हमने क्या सीखा। तो बच्चों इस वीडियो में हमने दिशांतर क्या है दिशांतर और समय और मानक समय पे चर्चा की। जिसका रेफ्रेंस है भुगोल कक्षाचे की पाठे पुस्तर। और अगली वीडियो में हम प्रश्न उत्तर हल करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। उत्यवाद।